हेलो फ्रेंट्स, कम्पीटिशन तक यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत और आज की इस वीडियो में HSSC का बहुत बड़ अपड़ेट है, रियान स्टाफ सेलेक्शन कमिशन ने अभी सभी भरतियों के लिए वर्स 2021 से common interest test करने की गोशना की है और इसके साथ इसके लिए registration portal को launch भी कर दिया है और उसकी registration की dates की भी गोशना कर दिया है और इसके बारे में अन्य सभी important information में आप लोगों को बता देता हूँ लेकिन जिसे पहले वीडियो में start करूँ जो भी students हमारा चैनल competition तक पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल को subscribe कर ले और bell icon पर press करना ना बोले ताकि competition examinations और classes चे संबंदित जो भी वीडियो जम अपलोड करें हैं आप लोगों तक पहुंच सके तो भी आप लोगों को मैं exact news दिखा देता हूँ HSC अब powerful होगा सभी बरतियों का किया जाएगा common interest test तो यह देख सकते हैं आप इसमें clear बताया गया है कि हरियान सरकार ने अब राज्ये में सभी बरतियों के लिए common interest test की गोशना की है और यह test करमचारी चरनायों का इसके साथ ही इसकी जो dates है वो भी मैं आपको बताऊंगा गुरूप B और गुरूप C की नोगरियों के साथ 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 गुरूप A और B के पदों के लिए भी HSC common interest test करेगा इसमें clear बताया गया है और HPSC और HSC में one time registration 3 January 2021 से सुरू हो जाएंगे इसके लिए one time registration पोर्टल लांच भी कर दिया गया है विभी नोगरिक लिए आवदन करने वाले युवाओं को साल में सिर्फ एक बार इफीज देनी होगी और एक बार इस पर रिजिस्टेशन करके उनकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स के अनुशार वो अप्लाई कर पाएंगे उसमें बार बार उनको फॉर्म भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी ऐसा इसमें बताया गया है और इसके बारे में कुछ अन्ने अपडेट भी है वन टाइम रिजिस्टेशन पोर्ट लांच हो चुका ह रिजिस्टेशन तीन जनवरी से सुरू होगा और साल में परते एक वर्स में केवले एक बार इस पर आपको रिजिस्टेशन करना होगा उसके बाद आपकी यूनिक आईडी बन जाएगी और उसमें किसी भी सरकारी पत्र पर आवजन करने के लिए बार बार आपको अपने जो निजी डिटेल्स हैं बार बार नहीं एंटर करने पड़े ही चाहिए क्वालिफिकेशन हो या जो भी आपका पर्सनल डाटा आपको बार बार एंटर नहीं करना पड़ेगा क्योंकि आयोग आपके आविजन पत्र को जो अप्लिकेंट उसके फैमिली आईडी से ट्रीप नहीं पड़ेगी है इसमें कहा गया है अगर बीच में आपके सेक्शनिक योगत एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या एक्सपिरियंस में कोई भी चेंज होता है तो फैमिली में आईडी में उसकी एंट्री नहीं हुए तो आवदक को आयोग के दोवार आपने आवदेन पत और गुरूप C और D के लिए कॉमन इंट्रैंस टैस्ट में मेडिट के आधार पर यह आउओं का चनकिया जाएगा गुरूप और A और B में कॉमन इंट्रैंस टैस्ट लेकर ह्रियाना करमचारी चैयनायorf पूरा ड़ाटा ह्रियाना लोक martyr में नहीं आंप आने वारत्य को ती आर्थी अप्लिकेंट से 500 रुपे फीज ली जाएगी OBC, SC, ST से या अन्य बैकवार्ड क्लास या फिर आर्थी ग्रूप से कमज़ोर चरेने के EWS से 2500 रुपे ली जाएगे इसके बाद वे साल में जितनी बार चाहे आवी दिन पत्र भर सकेंगे चाहे कोई भी वेकेंशी हो बार-बार फीज आपको नहीं देनी पड़ेगी तो डिटेल्स हैं आजए SCC का बड़ा अपडेट था इसके बारे में complete details मैंने आपको बता दिये 3 जनुरी चे registration स्टार्ट होगा तो कैसे registration कर पाएंगे ये complete details वीडियो के द्वारा में आप लोगों को बता दूँगा ताकि आप लोगों को कोई भी प्रिजानी का सामना ना करना पड़े तो आप हमारे जैनल competition तक को जरूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को maximum students तक share करें ताकि लोगों कोई अपडेट प्राप्त हो सके और अपना टाइमली registration कर सकें